पाठ सत्रह, कहानी लेखन, Story Writing. कहानी सुनने तथा पढ़ने में बड़ा आनंद आता है। कहानी जीवन की किसी लघु घटना को कहते हैं। कहानी से हमें शिक्षा व प्रेरणा मिलती है। घर में हम दादी, नानी आदि से कहानी सुनते हैं। अंगूर खट्टे हैं। किसी जंगल में एक लोमड़ी रहती थी। एक दिन वह बहुत भूखी थी, इसलिए भोजन की तलाश में इधर-उधर घूम रही थी, परंतु उसे कहीं कुछ न मिला। लोमड़ी बहुत दुखी हुई। आगे चलने पर उसे एक बाग दिखाई दिया। वह उस बाग में पहुँची। वहाँ पके हुए अंगूर के गुच्छे लटक रहे थे। आगे आप लिखिए, शेर और चूहा। दोपहर का समय था। गर्मी बहुत तेज थी। जंगल का राजा शेर गर्मी से बहुत परेशान था। उसे एक घना पेड़ दिखाई दिया। वह उस पेड़ के नीचे सो गया। वहीं पास के बिल से एक चूहा निकल आया। उसे शरारत सूझी। वह शेर के ऊपर चढ़ गया और उछल कूद करने लगा। इससे शेर की आंख खुल गई। वह बहुत क्रोधित हुआ। आगे आप लिखिए।